अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 18, जिसका नाम है India Gate. और ये एक नज़्म है। नज़्म मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, पोएम, कविता को ही उर्दू में बोला जाता है नज़्म, ठीक है। और इस नज़्म यानी कि इस India Gate चैप्टर के जो राइटर है, लेखक है, वो है Jagan nath ajad, ठीक है। मुसन्निफ़ कौन है? Jagan nath ajad, याद रखना है। इनकी पैदाइश हुई थी यानी कि इनका जन्म हुआ था 5 दिसंबर 1918 ईस्वी को ईसा खेल में। देखिए कैसा अजीब गरीब नाम है, ईसा खेल कोई जगह है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था, जो कि अब पाकिस्तान के ज़िला मियाँवाली में है। पाकिस्तान के ज़िला मियाँवाली में ये ईसा खेल नाम का जगह है, वहीं पर Jagan nath ajad की पैदाइश हुई थी। इनके वालिद का नाम यानी कि इनके पिताजी का नाम तलूक चंद महरूम है, जो शायर भी थे उनके वालिद, यानी कि उनके पिताजी शायर भी थे और एक टीचर भी थे, ठीक है। Jagan nath ajad ना महक़्क़िक़ और शायर भी थे, मतलब वो रिसर्चर भी थे और शेर व शायरी भी किया करते थे। उसके बाद गज़ल और नज़्म भी लिखा करते थे, और ये भी क्या है, एक नज़्म है जो Jagan nath ajad ने लिखे हैं, ठीक है। उन्नीस उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में एफ ए का इम्तहान पास किया, फिर गार्डन कॉलेज और रावलपिंडी से बी ए किया, यानी कि उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में उन्हें एफ ए का इम्तहान दिया और फिर कौन से कॉलेज से, गार्डन कॉलेज रावलपिंडी से, ठीक है, उन्होंने बीए पास किया। और उसके बाद उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में पंजाब यूनिवर्सिटी से फ़ारसी ज़ुबान व अदब में ऑनर्स की डिग्री हासिल की और उसके बाद उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में भी वो क्या कर लिए, एम ए कर लिए, ठीक है। ये मुख्तलिफ़ किस्म की नौकरियाँ की, मतलब अलग अलग किस्म की, अलग अलग टाइप्स की नौकरी की, मुलाज़मत की, लेकिन आखिर में उन्होंने जम्मू यूनिवर्सिटी में सदर शुबा उर्दू का ओहदा हासिल किया। मतलब लास्ट में जो उन्होंने जॉब की वो जम्मू में की, जम्मू यूनिवर्सिटी में। वहाँ पर क्या था, सदर शुबा उर्दू, मतलब सदर शुबा उर्दू बन गए, यानी कि जो उर्दू का डिपार्टमेंट था वहाँ के ये क्या बन गए, Jagan nath ajad प्रेसिडेंट बन गए, ठीक है। इनका इंतकाल हुआ 25 जुलाई 2004 ईस्वी को दिल्ली में हुआ था, ठीक है, ये याद रखना है। और ये हो गया आप लोगों को Jagan nath ajad के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। अब चलिए ज़रा समझते हैं India Gate नज़्म को और देखते हैं कैसे ये Jagan nath ajad जो है इस नज़्म को लिखे हैं। India Gate आप लोग जानते ही होंगे, India Gate दिल्ली में है और यहाँ तक कि वहाँ पर कई सारे लोग जाते हैं, फ़ोटो खिंचवाते हैं, सेल्फी लेते हैं, लेकिन उनको India Gate के बारे में जानकारी नहीं है कि वो किसने बनाया है। India Gate की जो तामीर की है, यानी कि India Gate को बनवाने वाला अंग्रेज़ है। हमारे हिंदुस्तान के जो लोग थे उन पर जुल्म किया गया। कौन किए? अंग्रेज़ों ने जुल्म किया और उनसे क्या किया गया, गुलामी करवाकर ये India Gate बनवाया गया। और वहाँ पर कितने शान से जाकर वो लोग सेल्फी लेते हैं, ठीक है, India Gate पर। उसी India Gate के बारे में इस नज़्म में क्या किए हैं Jagan nath ajad बताए हैं। क्या लिखे हैं पहले लाइन में, India Gate की रिफ़त है निगाहों पे मुहीत, इसका मतलब ये है कि जो India Gate की बुलंदी है, ऊंचाई है, वो हमारी निगाहों पर, हमारी आँखों पर फैला हुआ है। पता नहीं हम क्या करें, ये सोचकर हम खुशी मनाएं कि India Gate इतनी खूबसूरत है, या फिर ये सोचकर हम लोग दुख मनाएं कि इसको बनाने के लिए हमारे हिंदुस्तानी ग़ुलामी कितना जुल्म सहे हैं और ग़ुलामी कर कर ये क्या India Gate बनाए हैं। ठीक है, India Gate वह तारीख़ का एक बाब जलील, India Gate वह अफरंग की तामीर जमील। मतलब इस लाइन में Jagan nath ajad बोल रहे हैं कि India Gate जो है वो हिस्ट्री का एक नया चैप्टर है जिसमें हम लोगों को क्या मिलेगा, India Gate को पढ़ने के लिए मिलेगा। हम लोग India Gate के बारे में पढ़ेंगे। मतलब ये जब लिखे थे तब बोले थे, आज से बहुत साल पहले, तो वैसे भी अब हिस्ट्री में एक नया चैप्टर मतलब हिस्ट्री में देखने को मिलता है, India Gate के बारे में पढ़ने को मिलता है अभी भी। ठीक है, तो ये समझ चुके थे कि हाँ India Gate के एक मतलब India Gate का एक अलग लेसन बनेगा और वो इसमें लिख भी दिए हैं। इस India Gate को देखकर ये हमारे लिए जलील की बात है, मतलब ये हमारे एक ऐसा ही India Gate निशान है जो हमें याद दिलाता है कि ये वही India Gate है जिसको हमारे हिंदुस्तानी लोग गुलामी कर कर क्या इस India Gate की तामीर किए थे, अंग्रेज़ों की गुलामी कर कर, है ना। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, India Gate वह अग़यार की नुसरत का निशान, India Gate वह अपनों की ग़ुलामी का दलील। मतलब बोल रहे हैं कि India Gate जो है ना वो गैर लोगों की कामयाबी का निशान है। गैर लोग किसको बोला जा रहा है, अंग्रेज़ों को बोला जा रहा है, फिरंगियों को बोला जा रहा है। ठीक है, उन्होंने ही तो ये मतलब India Gate बनवाया है, तो वो उनकी कामयाबी का निशान है। ठीक है, चिन्ह है ये, हम लोगों की ग़ुलामी का चिन्ह है और उनकी कामयाबी का चिन्ह है, गैरों की कामयाबी का चिन्ह है। नुसरत मतलब होता है कामयाबी। ठीक है, India Gate अपनों की ग़ुलामी का दलील है, मतलब ये ऐसा दलील है जो हम लोग की ग़ुलामी को याद दिलाता है। किश्वरे हिंद के जाबाज मुहबान वतन, खून से सींचने निकले हैं पैराइयों का चमन। इस लाइन में Jagan nath ajad बताना चाहते हैं कि जो हमारे हिंदुस्तान के बहादुर हैं, हमारे वतन से मोहब्बत करते हैं, वो अपने खून से दूसरों का चमन सींचने निकले हैं, परायों का चमन सींचने निकले हैं। ठीक है, एक सैलाब शजाअत का बढ़ा आता है, कहीं दजले की है लहरें, कहीं अमवाज़े जमन। इस लाइन में Jagan nath ajad बता रहे हैं कि जो बहादुरी का सैलाब है, ठीक है, वो बढ़ा आता है, बिल्कुल उसी तरह जो दजले इसमें नदी लिया गया है, जो दजले है ना उस वो नदी है। ठीक है, मतलब बहादुरी का सैलाब बढ़ा आता है और बिल्कुल उसी तरह जो नदी की लहरें हैं, नदी की नदी की मौज है, वो भी मतलब बहादुरी का जिस तरह सैलाब बढ़ा आता है वो भी बिल्कुल उसी तरह उसकी लहरें भी बढ़ी आ रही हैं। ठीक है, वह क्या जोश तहव्वुर का है अशद गनी, हर कदम से है आया हसरत शमशीर जनी।
इस लाइन में Jagan nath ajad बोल रहे हैं कि लोगों के अंदर अजब सी जोश है, उनके अंदर ताकत है, लेकिन उस ताकत का यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, अपने देश के लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो गरीब है, वो भूखे प्यासे हैं और उनको मजबूरी में अंग्रेज़ों की क्या करनी पड़ रही है, गुलामी करनी पड़ रही है। मतलब गरीब लोग ही तो वो India Gate को बनाए थे ना, मजदूर गुलाम गुलाम बनकर, ठीक है। तो वो क्यों नहीं अपने देश के लिए कुछ कर पाए, क्यों नहीं लड़ पाए? इसलिए नहीं लड़ पाए क्योंकि उनके अंदर मतलब ताकत थी लेकिन गरीबी थी, खाने पीने के लिए कुछ नहीं था, इसलिए वो मजबूरन गुलामी किए हमारे हिंदुस्तान के लोग, ठीक है। भूख हर शख्स को जाबाज बना देती है, सही बात है, भूख किसी भी इंसान को ना बहादुर बना देती है। यहाँ तक कि वो इंसान अगर भूखा है ना, उसको कुछ भी आप बोलेंगे ना करने के लिए, वो करने के लिए तैयार हो जाएगा, ठीक है। भूख में ऐसा बोला जाता है कि इंसान जो होता है वो हैवान भी बन जाता है, उसके खाने, उसके पास खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं रहता है तो। और अफलास रहे मंजिल हुब्बुल वतनी, इसका मतलब ये हुआ कि जो गरीबी है वो मंजिल तक पहुँचने का जो रास्ता है उसके रास्ते में रुकावट है। मतलब वहाँ के जो लोग हैं, जो हमारे हिंदुस्तान के लोग थे उस वक्त गुलामी के समय, उस वक्त वो चाहते थे, उनका मंजिल था कि किसी भी तरह हमें मतलब गुलामी नहीं करना है, देश के लिए कुछ करना है, लेकिन देश के लिए इस मंजिल तक पहुंचने में, देश के लिए कुछ करने में जो रास्ते में रुकावट आ रहा था वो था गरीबी। उनको जानबूझकर, उनको मतलब मजबूरी में क्या करना पड़ रहा था, मतलब उनका गुलामी, अंग्रेज़ों का गुलामी करना पड़ रहा था। क्यों? क्योंकि उनके पास रोटी नहीं थी, वो गरीब थे, खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं था और वो मजबूरी में उनकी गुलामी करना पड़ रहा था उनको, हमारे हिंदुस्तान के लोगों को, ठीक है। और इसीलिए इसमें बोला गया है कि मंजिल तक हमारे देश को मतलब कुछ करने के लिए वो रास्ते में जो रुकावट था वो गरीबी था, ठीक है। उस वक्त हमारे हिंदुस्तान के लोग गरीब थे। फिर आगे क्या बोल रहे हैं, सामने दीदाए मुश्ताक के मौजूद है क्या, यानी कि इस लाइन में बोल रहे हैं Jagan nath ajad कि हमारी आंखें देखना चाह रही हैं, जो हमारी आंखों के सामने है वो है India Gate, और हमारी आंखें जो है वो उसी को देखना चाह रही हैं। मुश्ताक मतलब होता है चाहना, ठीक है। तो हमारी आंखों के सामने India Gate है, लेकिन हम किस बात की खुशी मनाएं, इस बात की कि ये India Gate इतना खूबसूरत है, इतना सुंदर है, इतने अच्छे तरीके से इसको बनाया गया है, या फिर इस बात की दुख मनाएं कि इसको बनाने के लिए हमारे हिंदुस्तान के लोग गुलामी किए हैं, जुल्म सहे हैं अंग्रेज़ों की, ठीक है। ज़िंदगानी के ख़जाने से यह मफ़कूद है क्या, औज़ अफलाक तेरी मंजिल मकसूद है क्या। मतलब इस लाइन में बोल रहे हैं Jagan nath ajad कि ज़िंदगी के ख़जाने में ये एक नायाब चीज़ है, ठीक है, लेकिन हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि मतलब इसमें हमारे हिंदुस्तान के लोग बहुत ही कुर्बानी दिए हैं, ठीक है। आज बहुत सारे लोग जाते हैं, फ़ोटो खिंचवाते हैं, सेल्फी लिया जाता है वहाँ पर India Gate के पास जाकर, वहाँ पर कई सारे प्रोग्राम करवाए जाते हैं, लेकिन उनको ये भी मालूम होना चाहिए कि इस India Gate को बनाने में हमारे हिंदुस्तान के लोग कितना कुर्बानी दिए हैं।
ठीक है, India Gate की रिफ़त है निगाहों पर मुहित, मतलब India Gate की जो बुलंदी है, ऊंचाई है, वो हमारी आँखों पर क्या है, फैली हुई है। ठीक है, इसी के साथ आप लोगों का ये नज़्म कंप्लीट होता है। अब चलिए ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को समझ लेते हैं। मुख्तसर तरीन यानी कि अति लघु उत्तरीय से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है, Jagan nath ajad कब पैदा हुए? तो Jagan nath ajad 5 दिसंबर 1918 ईस्वी को पैदा हुए। दूसरा सवाल है, Jagan nath ajad के वालिद का नाम क्या था? तो Jagan nath ajad के वालिद का नाम तलूक चंद महरूम था। ठीक है, India Gate kaha hai? तो India Gate दिल्ली में है। चौथा सवाल है, India Gate ki Tamir kisne ki, यानी कि India Gate को किसने बनवाया? तो अंग्रेज़ों ने बनवाया। ठीक है, अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, इस नज़्म में शायर ने जो कुछ कहा है उसे 5 जुमले में लिखिए। मतलब बोल रहे हैं कि ये जो नज़्म है आप लोगों का India Gate, इसके जो शायर है Jagan nath ajad लिखने वाले हैं, ये क्या बात बताए हैं इसमें, जो कुछ भी कहा है India Gate के बारे में वो आप लोगों को लिख देना है। तो मैं ऑलरेडी India Gate के बारे में हर चीज़ बता ही दी, नज़्म का भी खुलासा कर दी, तो आप लोग अपने हिसाब से 5 सेंटेंस में लिख दीजिएगा। दूसरा सवाल है, nazm की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए, यानी कि nazm kise kahte hai, पोएम कविता, इसको उर्दू में लिखना है आप लोगों को, 5 सेंटेंस में लिख देना है। nazm का मतलब होता है मोती पिरोना, किसी भी मौजू पर, किसी भी टॉपिक पर अच्छे तरीके सलीक़े और कायदे कानून को फॉलो करते हुए और खूबसूरत खूबसूरत लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हुए लिखना क्या कहलाता है, nazm कहलाता है। तीसरा सवाल है, Jagan nath ajad के 3 शेरी मजमुओं के नाम लिखना है। मतलब आप लोगों को बताना है कि Jagan nath ajad का 3 शेरी मजमुआ यानी कि शायरी का किताब आप लोगों को बताना है। तो आप लोगों के इस बुक में ना कहीं भी Jagan nath ajad का शायरी के किताब का जिक्र नहीं किया है, कहीं भी नहीं बताया है कि इनका शायरी का किताब ये है ये है, कहीं भी जिक्र नहीं हुआ है। और इसीलिए आप इस क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा, टेंशन नहीं लीजिए, ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा। ठीक है, आगे देखिए 4 नंबर सवाल, Jagannathajad के मुख्तसर हालात 5 जुमले में लिखिए। मतलब Jagannathajad के बारे में आप लोगों को बता देना है, उनके हालात और ज़िंदगी के बारे में बता देना है, तो आप लोग खुद से लिख लेंगे। मैं ऑलरेडी Jagannathajad के बारे में सब कुछ बता चुकी हूँ। 5 नंबर सवाल है, इसमें ज़मीर की तारीफ़ लिखिए। अब देखिए ये है उर्दू ग्रामर, इसमें ज़मीर जो है ना ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है जो मैं ऑलरेडी उर्दू ग्रामर में पढ़ा चुकी हूँ। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है वो उर्दू ग्रामर का प्लेलिस्ट सेव, वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं कि इसमें ज़मीर किसे कहते हैं। ठीक है, वैसे फिर से मैं बता दे रही हूँ यहाँ पर एक बार आप लोगों को समझने के लिए, इसमें ज़मीर का मतलब होता है प्रोनाउन, प्रोनाउन को ही उर्दू में बोला जाता है। इसमें ज़मीर मतलब जो नाउन के बदले में यूज़ हो उसको क्या बोलते हैं, इसमें ज़मीर। आप लोग जाकर देख लीजिएगा उर्दू ग्रामर से और बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ठीक है, आगे आती है तवील सवालात यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल है, नज़्म के पहले बंद की तशरीह कीजिए, यानी कि जो इस नज़्म में जो सबसे पहला लाइन है, सबसे पहला शेर है, उसको क्या मतलब बताना है और उसका तशरीह करना है, मतलब उसका खुलासा करना है। पहला मतलब क्या है बंद, India Gate की रिफ़त है निगाहों पर मुहीत, India Gate वह तारीख़ का एक बाब जलील, India Gate वह अफरंग की तामीर जमील, India Gate वह अगियार की नुसरत का निशा, India Gate वह अपनों की ग़ुलामी का दलील। ये हो गया एक बंद, ठीक है, शुरू का, ठीक है। इसका आप लोगों को खुलासा कर देना है, बताना है कि इसका क्या मतलब हुआ, ठीक है। तो आप लोग खुद से बता देंगे, मैं तो ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ, ठीक है। आगे देखिए दूसरा सवाल, ज़ेर निसाब नज़्म India Gate का खुलासा पेश कीजिए। ये जो आप लोगों के बुक में नज़्म है India Gate, इसका खुलासा करना है, इसमें क्या क्या बताए हैं Jagan nath ajad, वो आप लोगों को बताना है, ठीक है। दस पंद्रह जुमले में आप लोग बताएंगे खुद से। तीसरा सवाल है, Jagan nath ajad की नज़्म निगारी का जायज़ा लीजिए, मतलब Jagan nath ajad जो है वो कैसे नज़्म लिखा करते हैं, पोएम कविता कैसे लिखते हैं, उनकी नज़्म नज़्म निगारी पर आप लोगों को जायज़ा लेना है, उनका डिटेल्स बताना है कि कैसे वो लिखा करते हैं, ठीक है। तो Jagan nath ajad के बारे में आप लोग खुद से लिखेंगे। चार नंबर और लास्ट सवाल है, वाहिद से जमा बनाइए। लीजिए, ये भी उर्दू ग्रामर का ही टॉपिक है, आप लोगों को सिंगुलर से प्लूरल बनाना है, एक वचन से बहुवचन बनाना है, ठीक है। यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिया है, उसका जमा बनाना है, प्लूरल बनाना है। ये आप लोग खुद से बनाइएगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं ही बता दे रही हूँ। गैर का क्या होगा, गैर का अग़यार, बाब का अबवाब, दलील का दलाइल, शख्स का अशख़ास, मकसद का मकासिद, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का वाहिद से जमा, ठीक है। और इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर नंबर 18 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 19 को स्टार्ट करेंगे और उसको और बेहतर तरीके से समझेंगे। तब तक ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।